दोस्तों, अगर आप भी डेविड वार्नर और शिखर धवन को शानदार खिलाड़ी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, धर्मशाला के खूबसूरत मैदान पर टूटा पंजाब का प्लेऑफ का सपना। वार्नर के साथ पृथ्वी ने अपने बल्ले से मचाई इस कदर तबाही, रहम की भीख मांगने पर मजबूर हो गए पंजाब के शेर। तो आखिर कैसे अपने बल्ले की गरज से पृथ्वी और वार्नर ने उड़ा दी पंजाब की धज्जियां। करो या मरो के अंतिम घमासान में कैसे पंजाब ने दिया दिल्ली को मुंह तोड़ जवाब। रोंगटे खड़े कर देने वाले इस महामुकाबले में किसने दिलाई अपनी टीम को जीत, इस रोमांचक मुकाबले की पूरी हाईलाइट का वीडियो हम आपको दिखाएंगे। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, डेविड वार्नर और शिखर धवन में कौन सबसे बेहतरीन बल्लेबाज और कप्तान है? हमें अपने जवाब कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों, आईपीएल के आखिरी हफ्ते के महासंग्राम में दुनिया के सबसे खूबसूरत स्टेडियम धर्मशाला के मैदान पर पंजाब के शेर अंतिम चुनौती के लिए तैयार थे। टूर्नामेंट से बाहर हो चुकी दिल्ली उनका खेल बिगाड़ने को बेकरार नजर आ रही थी। एक करारी हार पंजाब का सपना तोड़ सकती थी और ऐसे में पंजाब इस मुकाबले में अपना सब कुछ लुटाने के लिए तैयार थी। जब सिक्का उछला तब किस्मत चमकी कप्तान शिखर धवन की और उन्होंने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का न्योता दिया। दोस्तों, एक बार फिर दिल्ली में बदलाव हुआ और पृथ्वी शॉ की टीम में वापसी होती है और अपनी टीम को तूफानी शुरुआत देने के लिए पृथ्वी शॉ कप्तान डेविड वार्नर के साथ मैदान में उतर गए। एलिमिनेटर के इस मुकाबले को देखने के लिए पूरा स्टेडियम खचाखच भरा हुआ था। नॉकआउट मुकाबले के लिहाज से पंजाब ने शुरुआत तो बेहद शानदार की। पहले दो ओवरों में उनके दोनों गेंदबाजों ने बल्लेबाजों को हाथ खोलने का बिल्कुल भी मौका नहीं दिया और दिल्ली बड़ी मुश्किल से केवल छह रनों तक पहुंच पाई थी। लेकिन ये दोनों बल्लेबाज अपना विकेट बचाने में कामयाब हो गए थे। यही पंजाब के लिए सबसे बड़ी मुसीबत साबित हुई। जी हां, जैसे ही इन दोनों की नजरें जमी उन्होंने काउंटर अटैक की शुरुआत कर दी। गेंदबाजी करने आए सैम करन की लगातार दो गेंदों पर मैदान के दोनों तरफ चौके जड़कर डेविड वार्नर ने अपने तेवर दिखाने शुरू कर दिए थे। अभी से कप्तान शिखर धवन के चेहरे पर चिंता की लकीरें थी, क्योंकि उन्हें किसी भी कीमत पर विकेट चाहिए था। लेकिन वार्नर के इरादे तो कुछ और ही थे, वो तो दिल्ली पर कहर बनकर टूट पड़े। सैम करन के बाद उन्होंने निशाना बनाया इस मुकाबले में वापसी करने वाले घातक गेंदबाज कगिसो रबाडा को, जिनका स्वागत ही पृथ्वी शॉ ने बेहतरीन चौके से किया था। गेंद मैदान को चीरते हुए पलक झपकते बाउंड्री तक पहुंच गई थी। लेकिन ये तो तूफान से पहले की शांति थी। असली तबाही का मंजर तो दिखाया है डेविड वार्नर ने। ओवर की तीसरी गेंद पर उन्हें पैरों पर गेंद मिली, जिसका बखूबी फायदा उठाते हुए वार्नर ने अपने पिकअप शॉट से गेंद को बाउंड्री के बाहर फेंक दिया। जी हां, तारामंडल को छूते हुए वो गेंद स्टेडियम के दूसरे स्टैंड में जाकर गिरी थी, जिसे देखकर तो अभी से कगिसो रबाडा की हालत खराब होने लगी थी। लेकिन उन्हें तो अभी वार्नर खून के आंसू रुलाने वाले थे। आपको बता दें, ओवर की अंतिम गेंद पर रबाडा ने चला के दिखाते हुए बाउंसर डालनी चाहिए, लेकिन उस पर भी डेविड वार्नर ने अपने ऑस्ट्रेलियाई अंदाज में बेहतरीन पुल शॉट से छक्का बटोरकर इस ओवर में कुल सत्रह रन जड़ दिए थे और इसे अब तक की पारी का सबसे महंगा ओवर बना दिया था।
देखते ही देखते दिल्ली की पारी रॉकेट की रफ्तार से आगे बढ़ने लगी थी और पंजाब को उन्हीं के घर में ये दोनों खिलाड़ी तारे दिखा रहे थे। अभी तक शिखर धवन का हर एक प्लान फ्लॉप साबित हुआ था, तो वहीं इन दोनों को देखकर ऐसा लग रहा था कि आज तो पंजाब की शामत आ चुकी है। शिखर धवन ने ऐसे में दोस्तों अपने सबसे भरोसेमंद गेंदबाज arshdeep singh को गेंदबाजी आक्रमण पर बुलाया। इस खिलाड़ी पर अपनी टीम की वापसी कराने की ज़िम्मेदारी थी, लेकिन आज तो दिल्ली कुछ नया ही सोच कर आई थी। वार्नर के बाद पृथ्वी ने भी अपना सारा गुस्सा इस गेंदबाज पर उतार दिया। उनका स्वागत है पृथ्वी ने बेहतरीन चौके से किया था। लगातार दो गेंदों पर उन्होंने मैदान के दोनों तरफ़ दो शानदार चौके बटोरे और पंजाबियों के पूरे जोश को ठंडा कर दिया। पूरा स्टेडियम दंग था। वहीं इतने खूबसूरत मैदान में पिन ड्रॉप साइलेंस था क्योंकि दिल्ली पंजाब को कुचल रही थी। तो दो शानदार चौकों के बाद पृथ्वी ने अपने बल्ले की गरज से एक और तूफानी छक्का बटोरकर पाँच ओवरों में ही अपनी टीम को इक्यावन रनों तक पहुँचा दिया था। बेहद धीमी शुरुआत के बाद जिस तरीके से इन दोनों ने तीन ओवरों में गियर बदलाव किया, उस पर अभी भी पंजाब भरोसा नहीं कर पा रही थी। रबाडा से लेकर सैम करन, arshdeep singh सभी की जमकर पिटाई हुई थी, लेकिन अभी नेथन एलिस बचे हुए थे और उनकी कसर अब पावर प्ले के अंतिम ओवर में पूरी हो गई। आपको बता दें, पावर प्ले का अंतिम ओवर लेकर एलिस आए थे। उन्हें लगा था कि वो विकेट चटका सकते हैं, लेकिन उन्हें भी डेविड वार्नर ने एक के बाद एक दो करारे चौके जड़कर छह ओवरों के पावर प्ले में अपनी टीम को इकसठ रनों तक पहुँचा दिया। और दोस्तों, ये रुकने के लिए तैयार नहीं थे। दोनों एक दूसरे से कंधे से कंधा मिलाकर पंजाब की जमकर धुनाई कर रहे थे। ऐसा लगा था कि पंजाब ने दिल्ली के सामने उतर कर ही बहुत बड़ी भूल कर दी है और अभी से उनके चेहरे पर पछतावा और खौफ का मंजर साफ़ तौर पर देखा जा सकता था। चौके छक्कों की इसी तरीके की झड़ी लगाते हुए दोनों ने आठ ओवरों में अपनी टीम को छिहत्तर रनों तक पहुँचा दिया था और ये दोनों तो बेहतरीन बल्लेबाजी कर रहे थे। इनके बाद भी दिल्ली के पास फिलिप सॉल्ट, Rilee Rossouw और अक्षर पटेल जैसे तूफानी बल्लेबाजों की ऐसी फौज है जो उन्हें आसानी से 200 के पार ले जाकर इस मुकाबले में विजेता बना देगी। लेकिन दोस्तों, पंजाब के पास भी असली बारूद की कमी नहीं है और इस महामुकाबले में पंजाब अपना सब कुछ लौटाने को तैयार है और ऐसे में हमें अंतिम गेंद तक ये मुकाबला जाता दिखेगा, जहाँ कोई भी टीम बाजी मार सकती है। लेकिन आपको क्या लगता है, पंजाब प्लेऑफ में क्वालिफाई कर पाएगी या नहीं? हमें अपने जवाब कमेंट में ज़रूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक ज़रूर करें।